बच्चों के ट्वेल्थ से निकलने के बाद जन्म लेते हैं कुछ सपने, सपने कुछ बड़ा करने के, और ऐसे में तलाश रहती है एक ऐसे कॉलेज की जो उनके ये सपने पूरे करने में मदद करे। और जब उस कॉलेज में एडमिशन हो जाता है तो जन्म लेता है रिग्रेट। रिग्रेट कि कॉलेज ने जो कहा उसे पूरा ही नहीं किया। अब ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि Bhagwan Parshuram Institute of Technology को कुछ ऐसे ही रिव्यूज का सामना करना पड़ रहा है। बच्चों को रिग्रेट फील होता है इस कॉलेज में आने का, पर अब सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्यों? क्या bpit में वो रिसोर्सेज नहीं है बच्चों के लिए, या मैनेजमेंट और फैकल्टी स्टूडेंट्स के ग्रीवेंसेस को हैंडल नहीं कर पा रही है? आखिर क्या सच्चाई है bpit की? आइए देखते हैं इस वीडियो में। पर शुरुआत करने से पहले जरा एक नजर डालते हैं Campus Tour पर। हेलो गाइस, मैं लविश colleges18 की तरफ से आई हूँ bpit college का रिव्यू लेकर। आज हम जानेंगे कॉलेज के background, approvals, location, courses, fees, infra, campus life और placements के बारे में। Bhagwan Parshuram Institute of Technology का इस्टेब्लिशमेंट किया था Bhartiya Brahmin Charitable Trust ने 2007 में, जिनका मकसद था क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करना, और अपने इस सफर में ये काफी हद तक सफल रहे हैं। bpit Delhi का पहला कॉलेज है जिसने अपनी एफिलिएटेड यूनिवर्सिटी के अंडर एनबीए का अप्रूवल हासिल किया है और वो भी पहले ही अटेम्प्ट में। पर अप्रूवल किन कोर्सेज के लिए मिला है ये देखना बेहद ज़रूरी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं इनके अप्रूवल्स की। अप्रूवल्स की बात करें तो BPIT AICTE और MHRD से अप्रूव्ड है और एफिलिएटेड है गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी से। BPIT NBA accredited college है जिसमें इनको अप्रूवल मिला है सभी B.Tech कोर्सेज के लिए। लोकेशन की बात करें तो इनका कैंपस डॉक्टर के एन कटजू मार्ग, सेक्टर 17 रोहिणी, न्यू दिल्ली में लोकेटेड है, जिसका नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है रिठाला मेट्रो स्टेशन, जहां से कैंपस की दूरी लगभग 10 मिनट की है और ये वेल कनेक्टेड एरिया है, इसलिए आपको यहाँ से पब्लिक ट्रांसपोर्ट और कैब्स इजीली मिल जाएंगी। कोर्सेज की बात करने से पहले आपके लिए ये जानना बेहद ज़रूरी है कि आपका इंटरेस्ट और स्ट्रेंथ किन फैक्टर्स पर है, क्योंकि तभी आपको ये पता चल पाएगा कि कौन सा कोर्स आपके लिए सही रहेगा। इसलिए कोई भी कोर्स करने से पहले काउंसलिंग लेना बहुत ज़रूरी है। कोर्स रिलेटेड काउंसलिंग के लिए आप हमें कभी भी कॉल कर सकते हैं हमारे नीचे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर। तो कोर्सेज की बात करें तो BPIT में आप थ्री फील्ड्स में अपना करियर बना सकते हैं, जैसे कि engineering, management and applied sciences. Engineering में आप B.Tech में एनरोल कर सकते हैं, जिसमें आपको cse, मैकेनिकल, IT और ECE जैसी फील्ड्स मिल जाएंगी। मैनेजमेंट में BBA और MBA आपको मिल जाएगा। वहीं applied sciences में आप applied physics, applied chemistry, applied mathematics, communication skills and engineering mechanics जैसे कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं। चलिए अब आगे बात करते हैं कि आखिर खर्चा कितना करना होगा आपको यहाँ अपनी पढ़ाई के लिए। तो यहाँ आपको लगभग 1,39,000 से लेकर 1,98,000 तक का खर्च करना होगा अकॉर्डिंग टू जो भी कोर्स आप सिलेक्ट करते हैं, जिसमें कई तरह की स्कॉलरशिप्स भी अवेलेबल हैं और उसकी पूरी जानकारी के लिए आप हमें हमारे नीचे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। आगे बढ़ें और अगर हम बात करें इंफ्रा की, तो कैंपस 6 एकड़ में फैला हुआ लश ग्रीन डिसेंट कैंपस है, जिसमें सभी एसेंशियल रिसोर्सेज जैसे कि labs, library, classrooms, cafeteria, gym provide किए गए हैं। लाइब्रेरी में बुक्स का काफ़ी अच्छा कलेक्शन प्रोवाइडेड है। फिगर्स की बात करें तो करीब 5740 प्लस बुक्स, 1668 ई बुक्स, 542 जर्नल्स आपको यहाँ मिल जाएंगे। साथ ही कुछ और रिसोर्सेज जैसे कि प्रिंटर्स, स्कैनर्स भी प्रोवाइड किए गए हैं। लैब्स के लिहाज से भी वेल मेंटेन्ड लैब्स हैं और काफ़ी तरह के लैब्स यहाँ अवेलेबल हैं, जैसे C programming lab, network and security lab, database lab, project lab, web technology lab, high performance and ubiquitous lab, R and D laboratory, e Yantra, robotic embedded systems lab and force cell. Sports में भी लगभग जो भी स्पोर्ट आप खेलना चाहते हो उसके लिए सेपरेट ग्राउंड्स और फैसिलिटीज़ आपको यहाँ मिल जाएंगी। बाकी कुछ और फैसिलिटीज़ जैसे कि hostel, gym, recreational rooms, cafeteria भी यहाँ आपको मिल जाएंगे। तो इंफ्रा की ओवरऑल रेटिंग देखी जाए तो ठीक ठाक है। bpit में कई तरह की सोसाइटीज़ फॉर्म की गई हैं स्टूडेंट्स के लिए, जिससे बच्चों को नॉलेज और एक अच्छा एक्सपीरियंस मिल सके। साथ ही यहाँ एनएसएस सेल की भी फॉर्मेशन की गई है। कल्चरल फेस्ट, इंडस्ट्रियल विजिट्स और एजुकेशनल टूर्स भी यहाँ टाइम टू टाइम कंडक्ट कराए जाते हैं, पर अभी तक सेलिब्रिटी परफॉर्मेंसेस हमें यहाँ देखने को नहीं मिली हैं। तो इसी बिहाफ पे देखा जाए तो कैंपस लाइफ एवरेज है। अब बात करते हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट यानी कि placements की। तो Placement में कॉलेज का क्लेम है कि स्टूडेंट्स को 100% Placement असिस्टेंस यहाँ दिया जाता है और इसी आधार पर हाईएस्ट पैकेज देखा जाए तो 66 लाख पर एनम है और क्लेम्स की माने तो एवरेज 9.28 लाख पर एनम। Placement देखा जाए तो काफ़ी फैक्टर्स पर डिपेंड करता है और जिसकी जानकारी आपको ज़रूर होनी चाहिए। तो इस कॉलेज के Placement रिलेटेड डीप इंसाइट्स के लिए I would recommend आप हमें हमारे नीचे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर ज़रूर कॉल करें। तो अब वीडियो को कंक्लूड कर लेते हैं। bpit Delhi आपके लिए एक अच्छा विकल्प साबित हो सकता है। अब देखा जाए तो सबका ही कुछ नेगेटिव और पॉजिटिव ज़रूर होता है, इसी वजह से बैलेंस भी बना रहता है। bpit के फैक्ट्स एंड फिगर्स देखें तो काफ़ी ठीक ठाक है, पर अब हो सकता है कि आपके मन में कुछ प्रश्न जन्म ले रहे हों, जैसे कि यहाँ एडमिशन के लिए आपको कितनी रैंक और कितनी परसेंटेज की ज़रूरत हो सकती है, और क्या आईपीयू के कट ऑफ के लिए उतना वेट करना आपके लिए सही है भी या नहीं, या फिर आपको bpit को अपने प्रेफरेंस में रखना चाहिए या किसी और कॉलेज की तरफ रुख करना चाहिए। मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या आपको अपनी स्ट्रेंथ और इंटरेस्ट मालूम है और क्या आपकी स्ट्रेंथ और इंटरेस्ट इस कॉलेज से मैच होगी? तो ऐसे ही सवालों के लिए तो हम बैठे हैं, इसलिए अभी कॉल करो और जवाब लो ताकि एक अच्छा करियर आपको मिल पाए। तब तक के लिए मैं लविश आपसे विदा लेती हूँ और मिलते हैं नए वीडियो के साथ। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।